वेलकम टू माई चैनल ग्यान गंगा दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल ग्यान गंगा पर हम पढ़ रहे हैं क्लास एट का लेक्षन नमबर वन क्रॉप प्रॉडक्शन एंड मैनेजमेंट चलिए इस लेक्षन को स्टार्ट करते हैं हमने पेज नमबर 9 तक पॉडलिया जिसमें इरिगेशन सिस्टम यानि कि सिचाई के मेटट के बारे में जाना था किसे हैं इरिगेशन होता है अब हम पेज नमबर 10 पर आएंगे जहां पर हमें दिया गया है प्रोटेक्शन प्रॉंग वीड्स तो आपको जानना है कि वीड्स क्या होते हैं प्लांटे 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 प्रसक्राइबल प्रिजियकर प्रीट में फृट में गहां गया जणी होतार हैं वीट के जो सब्सक्राइब ऊंप प्रांट सेकर उते हॊथ यानि की रिमूब करते हैं, the removal of weeds is called weeding क्या बोलते हैं उसको? वीडिंग, या रखना ऐसी process जिसके दोरा इसको हम निकालते हैं उसको बोलते हैं वीडिंग चाहे हां से निकालने चाहे, कुर्पी से निकालने चाहे जिससे हम घास को निकालते हैं उस प्रोसेस को निकालने को बोलते हैं वीडिंग, वीडिंग मतलब फाल्तु प्रेड पॉदों को खेट से निकालना यह हो गया, weeds के बारे में उसके बात बोल रहा है कि इसको निकालना बहुत जरूरी भी होता है क्यों कि अगर निकाला है क्या हो जाएगी weak हो जाएगी क्योंकि भाई यह घास उडवा तो साथ क्रॉप के साथ रहाएगी यह भी nutrition लेगी यह दवाई लेगी इसलिए घास पूस निकालना बहुत जरूरी होता है ठीक है तो आपको याद रचना है कि वीट को निकलना जरूरी इसलिए होता है ताकि हमारी प्रॉप जो है हमारी फसल वह अच्छे से उगए और कम्जोर ना हो ताकि इसको प्रॉपर वॉटर प्रॉपर न्यूट्रियंट्स प्रॉपर स्पेस प्रॉपर लाइट सब कुस छूक्ष झालम में पपपते हैं 2020 चाहरीली पर सब्सक्राइब करें जहरी लहते हैं, उनको तो खार के फेगना ही जिरूरी होता है, तो इसको निकालने के लिए हम अलग-अलग टेक्निक का इस्तमाल करते हैं, ठीक है? तो एक टेक्निक होती है, कि मझी फसल लगाने से पहले ही टीलिंग कर दो, उसकी घूटाई अच्छे से करदो, उसमें घास निकालके फेग दो, तो वो घास सूक जाती है, एक होगा टीलिंग करके ठीक है? तो इस तरह से हम देखते हैं कि वीड्स को हम टिलिंग करके भी इसको जान से मार सकते हैं और उसको हम खतम कर सकते हैं सुखा सकते हैं और फिर दिरे-दिरे मिट्टी में मिल जाएगा ठीक है हम फिजिकल अपने हाथ से भी निकालते हैं उसको हम काड़ भी सकते हैं जड़ से उखाड़ भी सकते हैं खुरपी का यूज करते हैं सीट डिल का भी यूज़ कर सकते हैं वीट को अपरूट करने के लिए अपरूट करना मतलब उखाड़ना ठीक है अपरूट भी कर सकते हैं हम इसको ठीक है तो अपरूट कर देते हैं वीट को हम उखाड़ देते हैं वीट को हम हाँ से उखाड़ सकते हैं खुर्पी से उखाड थिक है तो यह आपको याद रखना एक तो यह हो गया उसके बाद यह हो रहा है जिसके कि घास पूरी खतम हो जाती है तो घास नहीं उत्री घास पूरी सूख जाती है उस चैमिकल को बोलते हैं वीडी साइड क्या बोलते हैं वीडी साइड वीडी साइड वो केमिकल होगता है जो कि घास उसको जला जिता है जैसे कि एक वीडी साइड के एक गजामपल है टूफोर डी टूफोर डी क्या एक केमिकल है जो खेट में डालने से पूरी घास खतम हो जाती है इसको स्प्रे करना पड़ता है इसमें खेट में स्प्रेय करना पड़ता है जिससे सारे घास खत buff को नक्सान नहीं पहुचाते है तो 24-0 एक वीडि साइड है करना पड़ता है एक तो फोडी क्रॉपे को को सोतें इंको महतना है और कैसे का स्प्रें केमिकल कई है। उसके क्या करना पूरता है। वर्टर में kilowकुर्ट करना पूरते है। बंतब धेल सारे पाड़ी में ठोड़ा सा विडियसाइड दोखों हम भोल रहे ह Malay DDêm प्रेट कर देते हैं तो आप दे सकते हैं वीडी साइट देखिए फिगर 1.6 में दिखायागा एक आजमी फार्मर जो प्रेट कर रहा है तो वीडी साइट कर रहा है इससे क्या वारा जो हमारी फसल है वह तो फ्रक्षित रहेगी लेकिन जो फाल्तों के घास पूसे वह सारे सारे पेड़ों को जन्म दे सकता है इसलिए वीड जो होते घास हो जोते बड़े हो उसमें फूल लगे उसमें बीज लगे इससे पहले ही हमें जो इसको मार देना होता कैसे भी करके ठीक है और यह केमिकल्स करते हैं वीडी साइट का तो हमें बहुत ध्यान से यूज करना प अपाई प्रोटेक्शन फरांवीड मतलब अपने फसल पूब जाना को करूंग से बचाना फिक है तो हो गया फ्रोटेक्शन फरांवीड इसके बाद और देखे कुछ-कुछ और टॉपिक दे हुए इसके बाद जो वाना next topic है बहुत ही important है वो भी वो आ रहा है harvesting harvesting नहीं करने हो तो फसल खेत में सर जाएगे harvesting मतलब होता है कि जब फसल त्यार हो जाएँ उसको काटके घर में ले आना देगी बहुत अच्छी सी definition दि भी इए the cutting of crop after it is mature is called harvesting इन अ हावेस्टिंग हार्वेस्टिंग का क्या मतलब होता है कटिंग मतलब फसल को काट त्वीट के धर में ले आना कटिंग करके उसको धर में ले आना और अपने धर में रखना तो हार्वेस्टिंग करेंगे तब ही तो फसल हमें मिलेगी कुछ लोग पुल आउट कर लेते हैं कुछ लोग काट ल कटने के लिए किसका युज करते हैं देखिए फिगर 1.7 कि काटने के लिए हम सिकल का यूज करते हैं कि इसको नोग को भासा में हसीय भी बोलते हैं आप यहां फिकल फिगर 1.7 देखिए हां से पकड़ा हुआ और ऐसा कर्व जैसा है प्रवेस्टिंग कर लेते हैं फिर अपने काम की जी जी लें हम निकालते हैं हार्वेस्टिंग कर लिए मान लिए यह गियों की फसल है तो इसमें से गियों के जाने अलग करने पड़ेंगे हैं तो इसको बोलते हैं थ्रेशिंग् जब मांलिए चैनल पसल का द्रैशिंग् जहें हमें कि ग्रेट को अलग तरने की प्रॉसेस की बोलते है ग्रेशिंग यह यह देखिए लिखा हुआ है southern घ्रेशहं शेप Academic से हमदों बोलते हैं घ्र हम आप whisk Ohhh और बड़ी सी मसीन उसकी उसको क्या बोलते हैं कमबाइन क्या बोलते हैं इसको कमबाइन देखिए यहां पिक्चरे बनाऊगा फिगर वन पॉइंक के इपने कमबाइन यह क्या करता है कमबाइन हार्वेस्टर और थ्रेशर दोनों होता है को मटते दाने को दोनु काइन का माज़ चावल की सब्सक्राइब वेशर को प्रुंक आय का लुद्धों कांट करता है तो कमभाईन एक विधस की मशिन है जा ह्यभ्यक्रायज कarı फसब को कांते हैं को विद। कर्म अबनाह नखिको दाने को सब में आपने में में भी मज़व करता है। तो यह हो गया 10 एए हम ने पहले हर्वेस्टिंग किया भावसल को काट लिया फिर अवज़ में दाने को अलग करना है। तो उसके चावल की सब्सल्व है। तो उसके यह कहना पर पता है। उसके कौन से मशीन चाहिए थ्रेशर। से हम दा कर दोनों का काम कर ताफिक है कर एक और कॉर против जिसके दो intra हम क्या करते हैं है झरेन் कोश्के अलग करतें वह रिझन तो विनोइंग वह प्रॉसेस होती है इसमें हम क्या करते हैं। बूसे से अलग करते हैं इसके दाने को। विनोइंग मशिन देखें फिगर 1.9 दो बना हुआ। इसमें भी वही करते हैं। इसमें क्या करते हैं की ? इसमें भी करते हम कि हम प्रूंच के डाने को इस को अलग करते हैं हम विनोइंग वह प्रॉसे होती है जिसके दोरा हम शेफ से ग्रेंग को अलग करते हैं इसको लग करते हैं विनोइंग प्रोसेस जिसको दारा हम अलग कर लेते हैं कि इसको पूरा उम्जार्ओ इसको पूराग पर लेंगे इसको मैं निए बताँगा हर्वेस्ट रिश्टवेल में क्या होता है या आपका हूंगा कि संप्रा रीडिंग करिए समझे नहीं समझ मैं तो बताइए अब देखें लास्ट सब कुछ हमने कर लिया तो हमारा लास्ट सब करना है तो स्टोरेज करना है पर का का सट्व बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है या और दखियेगा स्टर करते हैं .. सुपर से कि。 इसमें बोरी वह семина फिर्ज affecting उत्वरसानी उत्विते हैं जूट बेग्स आुट ब्राउन कलरा की बोरी जाए होती है जूट बेग्स या मेटैलिक बिंड्स होते हैं या बड़े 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 primer तीं जैसे होते है ही इद्र वें पूस favori है कि और वादे को झाय उस्की बड़ी तें है ती बड़े होना ऑर लौत बड़े बड़े अफ़ा किस नियुन मासे 낮ा चता है हम जो भाछा होता है देखिए वा यहाँ पर बना हुए ऐधिए पिक्चर यहां देखिए बनी से बनेंगे पेज नमबर 12 पर उपर टॉप पर देखिए फिगर 1.10a सिलोज और स्टोरेज ऑफ ग्रेंज यह बहुत बड़े लेवल का होता है तो सिलोज में स्टोर करते हैं सिलोज में स्टोर करते हैं जिससे की श्रक्षिट जाता है तो सिलोज में किसमें हम स्टोर कर सकते हैं लार्ड स्केल, ठीक है यह आपको है अपना है कि तो सिलोज जो होते हैं बड़े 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 बढ़े डब्बे जैसे होते हैं देख सकते हैं इसमें हम स्टोर करते हैं फिराक नाम होता है विर, अ,N,A,R, I,E,S तो स्टोरिस कहां करते हैं सिलोज में, ग्रेन रीज में, जूट बैग्स में, मेटैलिक बिंथ में इसमें हवा, धूप, पाने, कीड़े, मकोड़े, चुए, बिल्ली, इस तब चीजिए उसको खराब नहीं कर सकते हैं और ड्राइड नीम लीवस , यह भी जएखा नीम के प्रेड के प्रेडàngी अगङनी में किया है, पता नीम का प्रेड है यहाँ, भाता नकरमे प्रेड है लगता है ड्राइड नीम के प्रेडви की प Advent मकोड़े उसको बीच में नहीं है बड़े बड़े गुड़ाउन वेग्राम हमें क्या करना पड़ता है केमिकल से भी टीप्मेंट करना पड़ता था कि इसमें क्लिए माइक्रो और निजम्स ना लगे अब मारा सबसे लाज्स टॉपिक पर क्या बतादा माइक्रों पर फूड फूड फ्रॉम एनिमल्स आपको पता है कि हमिए बहुत साथा फूड अनिमल्स से मिलता है लेकिन अग्रिकल्टर से फूर्ट किया कि खेटी ग्रेस्टी करके हमें मिलता है लेकिन अनिमल से मिलता है एक्टिविटी 1.3 में देखे लिखा हुआ जैसे मिल्क कहां से मिलता काओ बफैलो शी गोड शी कैमल है इन सब्सक्राइब मिलता है मिल्क यहां पर दीया है मीड भी मिलता है अग्रिकल्टर से खेती से जमीन में खेती करके तो हमें मिलता है यह खाना पीना लेकिन जानवरों से मिलता है तो food from animals, milk मिलता है, meat मिलता है और यह मिलके सको आप टेबल में भरेंगे और आप कई होमवर्क है, कि कौन सा food product है जो मिलता है और किस से मिलता है, उसका source क्या है, किस जानवर से मिलता है, जैसे milk हमें cow से, buffalo से, goat से मिलता है, तो ऐसी आप और भी लिखेंगे इसमें, ठीक है, तो plants के तरह animals भी हमें food provide करते हैं, ठीक है, जैसे देखिए कुछ लोग fish भी खाते हैं, आपको पता ही होगा, fish यह ना, कुछ लोग fish खाते हैं, तो एक रसी भी तो animal ही है, animal से हमें मिलता है, पूरी पूरी fish खा जाते हैं लोग, इसी तरह से आपको ध्यान देना है, कि animal से क् मिलता है, प्लांट से मिलता है, ठीक है, अब मानले लिए animals से कोई food लेना, तो animals को भी तो बहुत ध्यान रफना पड़ेगा, उन्हें भी घर में रखना पड़ेगा, उनको पालना पड़ेगा, खिलाना पड़ेगा, या हम नहीं रखते हैं, कोई ने को ऐसा काम करेगा, जह पिलाते हैं, उनसे खाने पिने की चाज़े आप्टेम करते हैं, उसको बोलते हैं हम क्या, एनिमल हस्बेनरी, क्या बोलते हैं इसको, एनिमल हस्बेनरी, एनिमल हस्बेनरी का मतलब क्या होता है, एनिमल हस्बेनरी वह होता है, उस प्रॉसेस से कहते हैं, जिसमें हम बहुत स कीज़ में शुर्मु करते हो दो मिया जो अधूसर पाल रह मान, मैं इसे जिए erstmal थandelion के जानारी!!! जीद्पभाषा क्लंड़रों, फूड़, जानके जानारी को पालते हैं, और अधूसर पेज़ क्षैमें क्लिंड आफ़ शुर्टर पीने कि आप करते हैं और फिर उससे हम खाना पीना प्राफ्ट करना है। इसको बोलते हैं Animal Husbandry हिसे इनकी proper क्यार करेंगे खिलाएंगे बिलाएंगे रखेंगे तो जानवरों को बड़े से स्केल पहालना या बड़े से फार्म में पहालना इसी को बोल की अगना हिभास सब NICK लास्ट में इसी इसास हमारा है chapter खता है chapter number one अब इसकी पूरी exercise आपको करनी है ठीक इसकी जितने भी exercise है question number one से लेकर करके question number 11 तक है पूरा यह आपको करना है अपने copy में कोई चीज़ नहीं समझ मैं तो पूछना है इसके answers आपको किताब से मिल जाएंगे किताब से नहीं मिलते हैं तो आप Google में जाए गूगल में सर्च करिए chapter number one का solution solution for chapter number one class eight का science class nine का science तो भी मतुर सर्च करके आप फूरे सारा solution आपको मिल जाएगा और लेकिन समझना में जरूरी पॉपी नहीं करना कि तो समझना बहुत जरूरी ठीक है अब आपको homework यह है कि आपको homework यह है पूरा read करो ठीक है write करो और learn करो पड़ो लिखो और याद करो और सबस्चराद समझो अंडरस्टैंड ठीक है समझना बहुत जरूरी सारी चीज़े को समझो जो चीन नहीं समझ में आती है पूछो मुझसे सारे questions करने है आपको और कोई चीन नहीं समझ में आती है आप Google पर खोश सकते है YouTube पर खोश सकते है सारी चीज़े उसको पढ़ो समझो और पापर में लिख लो हाँ जो कि नहीं समझ में आ रहे किसका मतलब क्या है वो मुझसे आप पूछिए जो भी नहीं समझ में आ रहा है पूछ ब्रो पूछ लो पूरा काम कर लो तो इसका फोटो के मुझे भीजना कि हाँ आमने काम कर लिया है मुझे आप्टर कितने कॉशन अंसर की है कोई कोशन नहीं आ रहा है तो पूछो तो असर किताब में ढूंड़ो सब मिलेगा नेट पे ढूंड़ो मुभाईल पे ढूंड़ो और लेकिन समझना जरूरी यह नहीं कि लिख दिया और पता ही नहीं है समझ लिखना तो ही लिखना नहीं समझ में आ रहा तो मुझे बताना मैं आपको बता हूँ क्या है क्या प्राबल क्या नहीं समझ में आ रहा है तो इस तरह से हम करेंगे कोई भी डाउट हो तो आप मुझे पूछिए कोई भी चीज नहीं सौझ में आए तो आप मुझे पूछना यह पूरा कम्प्लीट करो और हाँ लास में यह दिया होता है चप्टे के लास में देखे दिया होता है इसको जरूर पढ़ना इसमें बहुत सारे कोईशन के आंसर्स मिल जाएंगे यह सारे पॉइंट्स आपको याद होने चलिए यह सारे पॉइंट्स आपको याद रहेंगे तो इससे यह खायदा हो कि कही भी एक्जाम में कोई भी कोईशन आप कि खुमार की आपको पूछा जागा तो आप डर लेंगे इसमेंगे आपको फिलिंदी ब्लैंक्स के आंसर मिल जाएंगे मैज़ा कॉलन के मिल जाएंगे टू यह जो पजल वाला होता है पजल बॉक्स का मिल जाएगा सबको आंसर आपको किताब में मिलेगा 90% आपको 100% वैसे किताब मिल जाए लिए आपको धूनना आना चाहिए बस कोई चीन नहीं मिलती है तो Google पर सर्च करो YouTube पर सर्च करो फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो मुझे कूछ हो ठीक है तो मैं आपको बता जूँगा चलिए स्टूडन्स ये चप्टर ये खतम करते हैं मिलेंगे नेक्स चप्टर में धन्यवाद